वाह, कितना प्यारा टॉप है। इसमें देखो इसके कलर और कितना ज़्यादा घेर इसमें आया हुआ है। तो दोस्तों ये चलो मैं बताती हूँ कैसे बनाई हूँ। सिर्फ एक सिलाई से बनाई हूँ इस टॉप को और मैं आपको बना के दिखाती हूँ सिर्फ एक सिलाई। देख लेना आप, सिर्फ एक सिलाई इस टॉप में रहेगी। तो यहाँ पे देखो ये मेरा जो है अम्ब्रेला है, छाता है, तो ख़राब हो चुका है। तो अंदर साइड से थोड़ा सा फीका कलर है और बाहर से देखो इसका कितना मस्त कलर है यार, फेंकने को मन नहीं कर रहा है, ख़राब हो गया है। ख़राब यहाँ पे ये इसकी थोड़ी सी ये जो अंदर की वायरिंग है ना, ये टूट गई है, वो मैं दिखा रही हूँ। तो बारिश में अक्सर सबके साथ ऐसा हो जाया करता है। तो चलो आज कुछ नया करते हैं दोस्तों। तो देखो यहाँ पे ये पहले मैं इसके सारे धागा निकालूंगी, आप लोगों को बिल्कुल नया करके दिखाऊंगी। वीडियो में लास्ट तक रहना और बहुत ही अच्छी सीख इसमें मिलेगी। तो इस तरह से मेरा ये छाता टूट गया है और इसके कपड़े थोड़े से जल गए हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मेरा जला हुआ है तो आपका भी जलेगा। तो देखो यहाँ पे मैं पहले सब इसके धागे निकाल के अलग कर दूँगी। ये जो धागे निकालने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बस थोड़ा सा कैंची के नोक ऐसा फंसाओ, कट से कट कर दो तो वो जल्दी निकल जाएगा, क्योंकि वो थोड़ा सा ही फंसा रहता है। देखो यहाँ पे मैंने फटाक से निकाल दिया। अब यहाँ बीच में से नहीं निकला है क्योंकि यहाँ पे सिलाई जो रहती है थोड़ा ज़्यादा रहती है। तो ये मैं यहाँ से उसके साइड साइड से ऐसे सर्कल में कट कर दूँगी और कट करने के बाद इस कपड़े को डायरेक्ट अम्ब्रेला के जो ये तार में जो ये बंधा रहता है ना इसकी कांडी में, तो इसको मैं अलग करके और ले लूँगी। और इसकी जो कांडी है देखो यहाँ पे मैं कट कर रही हूँ इस तरीके से। तो ऐसे आपको भी कट कर लेना है, सब बहुत जल्दी हो जाता है, बहुत इजी है। और देखो कुछ नया करने में मज़ा भी आता है और बहुत ही अच्छा इसका टॉप बनने वाला है। तो देखो यहाँ पे ये मैंने कट कर लिया है, थोड़ा सा और बचा है, बस हो गया ना। अब मैंने इसको, इस कपड़े को पूरा छाता से निकाल लिया है। और वो इसकी जो कढ़ाइयाँ थी जो लोखंड की रहती है ना, सबने आपने देखा होगा, बहुत सी मतलब नॉर्मल चीज़ है, सबके घर में रहता ही है छाता, सबके घर में रहता है, वो बताने वाली बात नहीं है, सब लोगों ने देखा ही होगा। तो यहाँ पे देखो मैं इसको इस तरीके से कट कर लूँगी। अब ये कट का आप मतलब समझ ही गए होंगे कि इसमें दोनों पैर डाल के घुसना रहता है, तभी तो ये टॉप बनेगा। अब यहाँ पे मैंने सुई धागा ले लिया है और यदि आप चाहें तो यहाँ पे इलास्टिक भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं इलास्टिक नहीं यूज करूँगी, इसलिए कट करने के बाद जो ऊपर का बॉर्डर बचा हुआ है उसे मैं इस तरीके से सुई और धागे की मदद से मैंने मोड़ दिया है। यहाँ पे देखो, और इस तरीके से मोड़ा है कि इसमें से डोरी जा सके, नाड़ा जैसे कि बांधने वाला भी पहनते हैं ना, नाड़े वाला। तो मैं बता रही हूँ कि यदि आपके पास इलास्टिक है तो आप इसके अंदर इलास्टिक भी डाल सकते हैं और वो भी हुक से, मतलब हुक से फंसाएंगे पहले हुक में और बंद करेंगे। और इसके अंदर जिस तरीके से मैं नाड़ा डाल रही हूँ तो वो मैं दिखाऊँगी, थोड़ा सा बचा पहले सिलाई कर लूँ। तो ये लास्ट हो गया, ओके। अभी मैं यहाँ पे पूरी सिलाई कर चुकी हूँ। लास्ट में दो तीन टाके घुमा के ले लूँ, क्योंकि टाके मजबूत रहेंगे लास्ट में तो खुलेंगे नहीं हाथ सिलाई। और टेलर के पास से भी सिला सकते हैं, आपके पास मशीन है। देखो यहाँ पे मैंने इतना पतला मोड़ दिया। अब ये नाड़ा मैं इसमें डालूँगी। तो यदि आप चाहें तो इलास्टिक भी ऐसे पतली वाली इलास्टिक लेना और इस तरह से हुक में फंसाना ऐसे। तो हुक की हेल्प से मैंने इतना तो उसमें मोड़ा हुआ है कि ये हुक जा सके। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया देखो मोड़ने के लिए यहाँ से। तो देखते ये है, यहाँ पे नहीं आगे देखती हूँ, वो उसको ढूंढना पड़ेगा ना, इसी में है, थोड़ा सा कहीं है, ढूंढ के बता रही हूँ। तो ये देखो यहाँ पे कहीं मैंने थोड़ा सा छोड़ा था यहाँ पे, तो थोड़ा सा छोड़ दिया है क्योंकि यहाँ पे हुक जाने के लिए होना चाहिए, वो अंदर से ही दिखेगा, बाहर से आपको कुछ नहीं दिखेगा, टेंशन मत लो। तो मैं अब यहाँ पे पूरा स्किप नहीं करूँगी, आपको ऐसे ही नाड़ा डाल के दिखाऊँगी और किस तरीके से जाएगा। बहुत अच्छा है, सरक जाएगा फटाफट ऐसे डाल डाल के। आप लोगों ने कभी नाड़ा डाला है सलवार या बच्चों के किसी भी कपड़े में? नहीं डाला है तो सीख लो, यदि निकल जाता है नहीं तो इस तरह से हुक की मदद से आप डाल भी सकते हो। तो देखो कितना फटाफट हो रहा है, खींच खींच की और एक साइड में मैं सरका दे रही हूँ कपड़े को और ये रेडी हो गया। मैंने बोला था ना सिर्फ एक सिलाई बनाऊंगी, एक सिलाई में मैं टॉप तैयार कर लूँगी। और ये कपड़ा भी बहुत मस्त है, मस्त लग रहा है, प्यारा लग रहा है। तो इस कपड़े का मैं इसलिए आइडिया बनाई कि चलो मैं कुछ बनाती हूँ। यदि आप ऐसे दूसरे कपड़े का भी बनाना चाहें ना तो भी बना सकते हैं, बस उसमें फिर अम्ब्रेला जैसे कटिंग करना पड़ेगा, वो भी मैं आप लोगों को सिखा दूँगी। फ़िलहाल इसको देखते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने नाड़ा डाल दिया है। और यदि आपके पास ऐसे पतली इलास्टिक भी है ना तो अपने कमर की साइज़ की इलास्टिक लें और ऐसे ही हुक की मदद से डालें और फिर लास्ट में उसको सुई धागे से सिल भी सकते हैं या कि फिर उसमें गांठ बांध सकते हैं, तो वो भी नहीं निकलेगी। तो वो पहन के और डायरेक्ट पहन ले सकते हैं आप। और ये नाड़ा है ना तो इसको बांधना पड़ेगा। तो फिलहाल यहाँ पे देखो मैंने नाड़ा ही डाल दिया, मेरे पास इलास्टिक है लेकिन बहुत चौड़ी वाली है, पड़ी है, तो इसमें नहीं आती, तो नाड़े वाला ही मैं बना ली हूँ इसको। अब देखो यहाँ पे मस्त बन गया ना। अब इसको दोनों पैर डाले, कितनी भी मोटी लड़की होगी पतली होगी उसको भी आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे मैं हैंगर में लगा के बता रही हूँ, वाह कितना प्यारा बन गया ना, बहुत अच्छा लग रहा है सच में। इसका जो कपड़ा है तो बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे बस मेरा थोड़ा सा ये कटा हुआ है तो वो मैं बाद में बना लूँगी। देखो बन गया ना मस्त। अब इसको टी शर्ट के साथ पहनो, टी शर्ट के साथ, घर पे पहनो, कैसे भी, तो अच्छा लग रहा है ना, बहुत अच्छा लग रहा है। मैं तो बिल्कुल देख देख के लग रहा है कि मैं, मेरे मन में आइडिया हुआ, अच्छा हुआ कि मेरे मन में आइडिया आया, मैंने इसको फेंक नहीं दिया, बहुत मस्त लग रहा है। ख़ास तौर से दोस्तों इसके कपड़े का जो प्रिंट है ना वो बहुत अच्छा लग रहा है। और ये बन गया है। तो देखो हम एक अम्ब्रेले से कितना प्यारा सा टॉप बन गया है, क्या बोलते हैं इसको, नीचे की स्कर्ट बोलते हैं, सच्ची में स्कर्ट बोलते हैं। टॉप तो ऊपर का है, लेकिन हम लोग जब बचपन में ऐसे पहन पाते थे ना तो उसको टॉप ही बोलते थे, इसीलिए मैंने अभी टॉप बोल दिया, टॉप स्कर्ट बोलते थे।
लेकिन अभी तो इसको टॉप स्कर्ट बता रही हूँ कि सबके समझ में आ जाएगा। तो ये स्कर्ट है, अब कितना अच्छा इसका बन गया, घेर भी बहुत अच्छा आया है और इसमें नाड़ा है ना तो फैला के कितना भी मोटा कोई रहेगा ना तो घुस जाएगा आराम से। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, देखो पसंद आए और आप लोग भी ट्राई करना कि बना सकते हो कि नहीं, कितना प्यारा बन गया है। तो आज के लिए बस इतना ही, देखो मस्त लग रहा है ना, दोनों साइड से घुमा के दिखा रही हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर, बाय। और ये कैसा लग रहा है आप लोग इसकी तारीफ़ तो कर सकते हो ना, क्योंकि मैंने बहुत अच्छा बनाया यार, और हो सकता है कि आप लोगों को भी पसंद ही आया हो तो प्लीज़ बताओ, लाइक करके बताना अच्छा लगा हो तो, और नहीं अच्छा लगा हो तो भी कमेंट्स करके बताना। बाय।